Hello friends, welcome to VS Educational Place. Guys, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं भारतीय संविधान के भागों के बारे में। कौन से भाग में कितने अनुच्छेद दिए गए हैं, किस भाग में किस चीज़ का वर्णन मिलता है, इसके बारे में हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए शुरुआत कर लेते हैं आज के इस वीडियो की। जान लेते हैं संविधान के भागों के बारे में। संविधान के भाग एक में हमें संघ और उसके राज्य क्षेत्र मिलते हैं, जिसमें हमें राज्यों के संगठन के बारे में, वर्तमान में कितने राज्य हैं, वर्तमान में किस आधार पर नए राज्यों का निर्माण किया जा सकता है, इन सब की जानकारी मिलती है। इन सब का वर्णन हमें संविधान के अनुच्छेद एक से लेकर चार तक में मिलता है। संविधान के भाग दो में हमें नागरिकता से संबंधित उपबंध मिलते हैं, किस तरह से भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, भारत का नागरिक कौन होगा, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत भारतीय नागरिकता हासिल करने के तरीके बताए गए हैं, भारतीय नागरिकता किस प्रकार से समाप्त हो सकती है, इन सब का वर्णन हमें संविधान के अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक भाग दो में मिलता है। संविधान का भाग तीन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सबसे इम्पोर्टेंट है। इसमें भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार मिलते हैं, जिसे हम मूल अधिकार भी कह सकते हैं। इन सब का वर्णन अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक किया गया है। भाग चार में हमें नीति निर्देशक सिद्धांत मिलते हैं, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन ढंग से राज्यों के संगठन और संचलन का प्रतिनिधित्व करते हैं। इनका वर्णन हमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक संविधान में मिलता है। ये चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान के पहले चार भागों से ही अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए आगे भी जान लेते हैं। संविधान के भाग चार के ही अनुच्छेद इक्यावन ए में हमें मौलिक कर्तव्यों के बारे में जानकारी मिलती है, जिनका पालन करना हर एक भारतीय नागरिक का कर्तव्य होता है। संविधान के भाग पाँच में हमें संघ क्षेत्रों के बारे में जानकारी मिलती है। संघ यानी केंद्र सरकार के बारे में हमें यहाँ जानकारी मिलती है। संविधान के भाग छः में हमें राज्य सरकार के बारे में जानकारी मिलती है। संविधान के भाग सात में हमें निरकाशिकता राज्य के सिद्धांतों के बारे में जानकारी मिलती है। संघ राज्य क्षेत्रों यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में हमें संविधान के आठवें भाग में जानकारी प्राप्त होती है। कुछ विशेष उपबंध हैं केंद्र शासित प्रदेशों को लेकर, वो हमें संविधान के भाग आठ में मिलते हैं। इनसे रिलेटेड इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं आते हैं, बस हमें संविधान के भागों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। इतने ही क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, इसके अलावा कोई ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं आते। चलिए अगले भागों को भी देख लेते हैं। भारतीय संविधान के भाग नौ में हमें पंचायत, नगर पालिकाएँ, सहकारी समितियों से रिलेटेड उपबंध मिलते हैं। इसमें हमें भाग नौ में पंचायती राज, भाग नौ ए में नगर पालिका से संबंधित उपबंध तथा भाग नौ के ही बी पार्ट में हमें सहकारी समितियों के संगठन से रिलेटेड उपबंध मिलते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं।
संविधान के भाग 10 में हमें अनुसूचित जाति और जनजातीय क्षेत्रों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। संविधान का भाग 10 एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग बहुत ज़रूरी है, ये कई बार पूछा गया है एग्ज़ाम में। संविधान के भाग 11 में संघ और राज्य क्षेत्रों के बीच में संबंधों के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। संविधान के भाग 12 में वित्तीय संपत्ति, संविदाएँ एवं वाद से रिलेटेड उपबंध दिए गए हैं। संविधान के भाग 13 में भारत के राज्य क्षेत्रों के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम से रिलेटेड उपबंध दिए गए हैं।
जो क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं उनके बारे में साथ साथ बताया जा रहा है। जो क्वेश्चन नहीं पूछे जाते उनके बारे में सिर्फ भाग और नाम ही बताया जा रहा है। एग्ज़ाम में कुछ ही क्वेश्चंस को बार बार पूछा जाता है, सभी क्वेश्चंस एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी नहीं हैं।
आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं संविधान के भाग 14 के बारे में, जिसमें हमें संघ और राज्यों के बीच में सेवाएं जो प्रदान की जाती हैं उनके बारे में जानकारी मिलती है। ट्रिब्यूनल उपबंध भी दिए गए हैं अलग से संविधान के भाग 14 में ही। संविधान के भाग 15 में हमें चुनाव से संबंधित जानकारी मिलती है। निर्वाचन किस तरीके से किया जाएगा उसकी जानकारी हमें संविधान के भाग 15 में मिलती है। संविधान के भाग 16 में हमें कुछ वर्गों से संबंधित विशेष उपबंध दिए गए हैं। भाग 17 हमारी राजभाषा से संबंधित है। संविधान के भाग 18 में आपातकालीन संबंधित उपबंध दिए गए हैं। भारत में कब कब आपातकाल लगाया जा सकता है, इन सब का वर्णन हमें संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक मिलता है। ये संविधान के भाग 18 में सम्मिलित हैं। इस क्वेश्चन को एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है, रिपीट में पूछा जाता है, लगभग सभी एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन आता है। भाग 19 में विविध यानी प्रकरण उपबंधों के बारे में जानकारी मिलती है। भाग 20 में संविधान संशोधन से रिलेटेड उपबंध दिए गए हैं। एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है कि संविधान संशोधन से रिलेटेड कौन सा भाग है संविधान में, तो भाग 20 में हमें संविधान संशोधन से रिलेटेड जानकारी प्राप्त होती है। भाग 20 के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में हमें संविधान संशोधन उपबंध दिया गया है। भाग 21 में, में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध दिए गए हैं, जिसे कुछ ही समय के लिए जब संक्रमण काल हो, कोई बीमारी फैल जाए या कोई अस्थायी स्थिति हो जिस जो कि कुछ समय के लिए है, उस समय में हमें भाग 21 के तहत कुछ विशेष उपबंध दिए गए हैं जिनको लागू किया जा सकता है। इसके अलावा हमें कुछ संक्षिप्त नामों की जानकारी संविधान के भाग 22 से मिलती है। ये हैं मूल संविधान के भाग जो हमें प्रारंभ से ही संविधान द्वारा प्राप्त हैं। इसके अलावा वर्तमान में संविधान में 25 भाग हो चुके हैं, लेकिन एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें संविधान के 22 भाग ही करने हैं, क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं और कुछ ही भागों से क्वेश्चन आते हैं एग्ज़ाम में बार बार।
तो जिन भागों से बार बार क्वेश्चन आते हैं उन भागों को हम अलग अलग से एक एक वीडियो में डिटेल में करने वाले हैं। उन वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ हमारे चैनल पर बने रहें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताना। ऐसी ही और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।